Hello friends, welcome you all on YouTube channel smart exam preparation में Dr. Satyendra Tripathi. दोस्तों आपको बता दूं कि आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है उन सभी लोगों के लिए जो लोग भी डिफरेंट डिफरेंट कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जहां पे environment के क्वेश्चंस आते हैं। तो दोस्तों उन सभी लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो हो सकता है। और दोस्तों ये आज का टॉपिक है इस वीडियो का ओजोन परिक्षरण, मतलब ozone layer depletion, ये पार्ट टू है ये वीडियो का जो है। और दोस्तों ozone layer depletion से रिलेटेड जो है एक वीडियो ऑलरेडी मैंने यूट्यूब चैनल पे अपलोड किया हुआ है, जिसमें कि कई सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। दोस्तों उस वीडियो को भी आप चाहें तो देख सकते हैं। आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे वेरियस जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सेलेक्टेड क्वेश्चंस आपके लिए लाए हैं। और फ्रेंड कोशिश किया मैंने कि हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में जो है ये सारे क्वेश्चंस को मैंने दिया हुआ है, जिससे कि जो हिंदी या इंग्लिश मीडियम के किसी भी मीडियम के स्टूडेंट हों उनके लिए कोई प्रॉब्लम ना हो। तो दोस्तों चलते हम लोग क्वेश्चन को देखते हैं। जैसा कि ये फर्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, दिया है डॉप ये डॉब्सन यूनिट या शॉर्ट में इसको डी यू बोलते हैं, ठीक है। तो बहुत बार जो है डी यू का फुल फॉर्म पूछ देता है, तो इसका जो है डॉब्सन यूनिट ये होता है, डॉब्सन यूनिट आर यूज्ड, ठीक है। हिंदी में भी क्वेश्चन देखें तो डॉब्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, मतलब डॉब्सन इकाई का प्रयोग जो है कहाँ किया जाता है। तो दोस्तों ये ए जैसा कि ऑप्शन देख सकते हैं, measuring the thickness of diamond, मतलब हीरे की मोटाई मापना। बी ऑप्शन दिया है to measure the thickness of the earth, पृथ्वी की मोटाई मापने के लिए। फिर सी दिया है मेजरिंग नॉइज, मतलब शोर मापना। और डी ऑप्शन है measuring the thickness of the ozone layer, मतलब ओजोन परत की मोटाई मापना। तो दोस्तों ये जो ओजोन परत की मोटाई मापना, ये जो ऑप्शन डी है ये सही इसका आंसर है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, which gas is filled in the refrigerators. Refrigerator में कौन सी गैस भरी जाती है? इसमें ऑप्शन ए जैसा कि देख सकते हैं मीथेन दिया है, B acetylene, C मफरॉन, D ammonia. तो इसमें जो सी ऑप्शन है मफरान जो है ये सही इसका ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हो जैसा दिया हुआ है, world ozone day is celebrated on, विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। तो विश्व ओजोन दिवस जो है कब मनाया जाता है? ए ऑप्शन दिया है एक दिसंबर, बी जो है सिक्सटीन सितंबर, सी ट्वेंटी टू अप्रैल और डी जो है फिफ्थ जून, ठीक है। तो दोस्तों ये जो बी ऑप्शन है सिक्सटीन सितंबर या सोलह सितंबर जो है सही ऑप्शन है, मतलब विश्व ओजोन दिवस जो है सोलह सितंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, which of the following teams of scientists first discovered ozone hole over Antarctica. निम्नलिखित में से वैज्ञानिकों की किस टीम ने सबसे पहले अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन छिद्र की खोज की, ठीक है। तो इसमें जैसा कि ऑप्शन में आप देख सकते हैं, ए दिया है अमेरिकन टीम, बी जो है ये जर्मन टीम, सी जो है ब्रिटिश टीम और डी जो है रशियन टीम। तो दोस्तों इसमें जो ब्रिटिश टीम जो है सी जो ऑप्शन है ये इसका सही आंसर है और ये नाइनटीन एट्टी फाइव में इन्होंने आ, किया था, ठीक है।
ozone hole की खोज जो है ये अंटार्कटिका रीजन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। Harmful ultraviolet radiation coming from the sun can cause, मतलब सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी या यूवी जो रेज है, यूवी रेडिएशन है, का कारण बन सकती है। मतलब कि इसमें से जो है किसका कारण बन सकती है, कौन से रोग का कारण बन सकती है। तो जैसा कि ए देख सकते हैं brain cancer, B liver cancer, C skin cancer और डी जो है ओरल कैंसर। तो दोस्तों इसमें जो सी ऑप्शन है, ठीक है, इसका करेक्ट ऑप्शन है, मतलब स्किन कैंसर जो है, जो यूवी रेज आती हैं, ठीक है, हार्मफुल जो यूवी रेज आती हैं ये स्किन कैंसर का कॉज बनती हैं। और जैसा कि आपको पता होगा कि ये ozone layer जो होती है इन्हीं हार्मफुल यूवी रेज को जो है ये अर्थ पे आने से रोकती है, ठीक है। और ये जो ओजोन परत, ओजोन परत क्षरण के कारण जो है ये यूवी रेज जो, जो हार्मफुल यूवी रेज हैं वो इजीली अर्थ पे आती हैं, ठीक है, और जिसकी वजह से जो है वेरियस डिजीजेस कॉज करती हैं, जैसे कि उसमें से स्किन कैंसर जैसे कि आपने देखा इसमें जो है, और ये मतलब आई से रिलेटेड भी डिजीज जो है ये कॉज करती है, ठीक है, आई कैटरेक्ट जैसे है। तो दोस्तों ये जो है फिफ्थ क्वेश्चन था, ठीक है। आज के लिए दोस्तों इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे किसी और जो है दूसरे टॉपिक पे या फिर इसी टॉपिक का जो पार्ट थर्ड लेकर के आएंगे। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सेलेक्टेड क्वेश्चंस कोशिश करेंगे लेके आएँ जो कि आपके किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो वहाँ पे आपके लिए हेल्पफुल हो, ठीक है। और दोस्तों और भी environment से रिलेटेड कई सारे वीडियोस हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं, जैसे ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड या एसिड रेन से रिलेटेड। तो दोस्तों उन वीडियोस को भी आप चाहो तो हमारे चैनल के पेज से जाकर के देख सकते हैं, या कोशिश करेंगे कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जो है उन सारे वीडियोज़ के लिंक आपको प्रोवाइड कर देंगे, और साथ ही साथ जो है इस वीडियो के आई बटन में भी जो है उन इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिंक आपको प्रोवाइड कर देंगे, जिससे कि आप उन सारे वीडियोज़ को देख सकेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम लोग किसी अदर इन्फॉर्मेशन के साथ। दोस्तों इतना पेशेंस के साथ आज का वीडियो वॉच करने के लिए thank you, thank you so much friends.